नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. Kanya Rashi Oct Nov Dec, ये तीन महीने आपकी लाइफ में क्या कुछ बदलाव लाएंगे, ग्रहों की चाल क्या कहती है, तमाम बातें जारी हैं। वीडियो के अंत तक बने रहें और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो ये तीन महीना आपके लिए कितना पॉजिटिव है, आपका प्रेम जीवन, वैवाहिक जीवन, आपका करियर, आपका स्वास्थ्य, आपके संतान, तमाम बातें आपके साथ साझा करेंगे विस्तार से। देखिए, अक्टूबर के महीने में केतु और सूर्य कन्या राशि के लिए आपके लिए एक साथ ग्रहण योग बनाकर बैठेंगे। देवगुरु बृहस्पति वृषभ राशि में है, दसवें घर में मंगल है और देखिए दसवें घर में है और इसके बाद बीस अक्टूबर को वो ग्यारहवें घर में जाएंगे। तो मंगल आपके ग्यारहवें घर में अक्टूबर में प्रवेश करेंगे और द्वितीय घर को देखेंगे। तो ऐसे में आपको वाणी पर कंट्रोल रखना होगा, तोल मोल कर बोलना होगा, क्रोध कभी भी आ जाएगा, इसलिए थोड़ा सा संभल के रहना होगा। बीस अक्टूबर के बाद लव रिलेशनशिप में, वैवाहिक जीवन में मंगल थोड़ा सा दूरियां पैदा कर सकता है, आपको ध्यान रखना होगा। और गुरु हालांकि का कोई परिवर्तन तो नहीं होगा, लेकिन गुरु आपके नवे घर में है जो आपके लिए अच्छा है। शुभ मांगलिक कार्यक्रम करवाएंगे, यात्राओं में सुख देंगे, यात्राओं से सुख देंगे। गुरु आपको किसी का साथ दिलवाएंगे जिनके जरिए आपको लाभ होगा, ज्ञान प्राप्त होगा, यानी यहाँ पॉजिटिव है। स्वास्थ्य की अगर हम बात करें तो समय ठीक रहेगा, क्योंकि स्वास्थ्य के मामलों में बढ़िया है। लेकिन सत्रह अक्टूबर तक सूर्य आपके लिए आपके राशि में ही बैठेंगे और केतु का चूंकि कोई परिवर्तन तो होगा नहीं, तो ऐसे में स्वास्थ्य के मामलों में बड़ा दिक्कत नहीं है। लेकिन एक अच्छी चीज़ ये है, आपके ऊपर ना शनिदेव की साढ़े साती है ना ढैया है, इसलिए इन चीज़ों से आप मुक्त हैं। लेकिन अपने जैसे कि मंगल द्वितीय घर को देखेंगे, सूर्य आपके द्वितीय घर में नीच में रहेंगे तो सत्रह अक्टूबर से लेकर सोलह नवंबर तक, तो ऐसे में अपनी आंखों का और दांत का ध्यान रखिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर हम विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए शनिदेव जो अभी वक्री हैं, पंद्रह नवंबर तक वक्री रहेंगे, इसके बाद वो मार्गी हो जाएंगे। तो आपके लिए आपको एक सही दिशा देंगे। शनि की सातवीं जो दृष्टि है बारहवें घर को देखेगा, तो जैसे जो विद्यार्थी हैं पढ़ाई लिखाई के मामलों में घर से दूर जाना चाहते हैं, विदेश जाना चाहते हैं, तब आप पंद्रह नवंबर के बाद जाने का प्रयास कर सकते हैं, आप जाएंगे।
और शनिदेव इस समय छठे घर में है, मार्गी हो जाएंगे। ऋण, रोग, चोट, शत्रु से भी आपको विजय प्राप्ति करवाएंगे। और छठे घर ऋण शत्रु का भी घर है, तो ऐसे में शनि जब मार्गी होंगे, अभी वक्री हैं, तो कंपटीशन वगैरह में अगर आप भाग लेना चाहते हैं, किसी चीज़ में हाथ डालना चाहते हैं, कोई कार्य करना चाहते हैं, तब यहाँ पर आपको सफलता मिलेगी। हालांकि 14 नवंबर के बाद आपकी लाइफ में चेंज होता दिखेगा। 15 नवंबर के बाद, 14 नवंबर की आधी रात के बाद आपके अंदर आइडियाज़ आएंगे और धरातल पर लाएंगे तो वो सफलता देंगे। तो यहाँ पर ये चीज़ें होंगी। मंगल पंचम भाव को 20 अक्टूबर के बाद और 20 अक्टूबर के बाद आप थोड़ा सा तोल मोल कर बोलिएगा। हो सकता है सामने वाले को लगे आप बहुत एकदम से धड़ल्ले से बोल देते हैं, तो कभी-कभी ना सच बात लोगों को कड़वा लगता है, तो इसका आपको ख्याल रखना होगा। हालांकि मंगल आपके अंदर यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग आपको बेहतर बना के भी निकालेगा, लेकिन 20 अक्टूबर से लेकर आप पूरे दिसंबर तक आपको ध्यान रखना है कि पंचम भाव को देवगुरु देख रहे हैं। अब मंगल यहाँ पर थोड़ा सा आपको ईगो भी दे रहा है, थोड़ा मैच्योरिटी भी दे रहा है, गुरु भी आपको साथ दे रहे हैं। तो ऐसे में गुरु ये समझाएंगे कि ईगो नहीं रखना, अपने आप को बेहतर बनाए रखना है, पॉजिटिव सोचना है। तो यहाँ पर ये कॉम्बिनेशन आपके लिए अच्छा रहेगा। देवगुरु ज्ञान देंगे और साहस मंगल देंगे, दोनों मिक्स हो जाएंगे तो आप तरक्की कर जाएंगे। यहाँ पर गुरु पंचम भाव को देखते हैं, संतान प्राप्ति के बढ़िया योग बनेंगे। जो लोग नवविवाहित हैं, संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं, प्रयास आप कर सकते हैं। और शुक्र आपके द्वितीय, तो यहाँ पर 13 अक्टूबर तक ठीक है। और जो लोग लव रिलेशनशिप में हैं, अक्टूबर के महीने में कोई बड़ा टेंशन नहीं है। वैवाहिक जीवन यहाँ पर देखिए सातवें घर में राहु है तो कोई परिवर्तन नहीं है। हालांकि आपके लिए वैवाहिक जीवन में देव गुरु शत्रु राशि में है, वृषभ राशि में है, तो कभी-कभी मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण थोड़ी परेशानी होगी। अब देखिए यहाँ पर छोटी-छोटी बातों को लेकर ईगो में मत लीजिए, नहीं तो रिश्तों में दूरियां आएंगी। गुरु आपके लिए यहाँ पर एक मलहम का काम करेंगे, तो यहाँ पर टेंशन नहीं है। 13 अक्टूबर से पहले ठीक है, 13 अक्टूबर से और 7 नवंबर के बाद आपका भाग्य का सपोर्ट फिर ठीक चलेगा। तो 13 अक्टूबर से 7 नवंबर के मध्य का वक्त थोड़ा सा समय आपके लिए, कोई भी डिसीजन लेना है सोच समझ कर लीजिएगा। कहीं आप बड़ा कुछ करना चाहते हैं तो बड़ों की सलाह से कीजिएगा। भाग्य का साथ मिलेगा, देवगुरु सपोर्ट करेंगे, मांगलिक कार्य भी होंगे, लेकिन फिर भी थोड़ा संभल कर आगे बढ़ें तो ज़्यादा अच्छा है आपके लिए। और मेहनत कॉन्फिडेंस से आप तरक्की करेंगे। 16 नवंबर के बाद थर्ड हाउस में सूर्य अच्छा फल देंगे, अच्छा रहेगा, नौकरी वगैरह प्राप्ति के योग बनेंगे आपके लिए। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।